वीडियो दोस्तों आजकी इस वीडियो में मैं आपको बताँगा कि अगर आपका कोई इंपोर्टेंट डेटा फोटो वीडियो या कोई भी डियोकिमेंट अगर कोई आपके वॉलेट से डिलीट हो जाते हैं बाइट मिस्टेक फॉर एक्जामपल आपके बहुत सारे ऐसे खतम हो जाते हैं हमारे पास रहते ही नहीं है तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊँगा जिसके तुरू आप उन सारे फोटो वीडियो जो भी आपका इंपोर्टेंट डेटा होगा उसे अच्छे से रीकवर कर सकते हैं और नहीं दोस्तों यह इतना ही नह आज तक और दोस्तों उससे पहले मोस्ट इंपोरेंट आप यह चार्ट देख रहे हैं इसमें देखिए 96% हमारी भाई बहन ऐसे हैं जो वीडियो को पूरा देखते हैं बट दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं करते हैं तो यार अपने भाई का चैनल सब्सक कर लिजे या जो भी आप यूज करते हों इंटरनेट यूज करने के लिए तो सिंपली मैं क्रों ब्राउजर यहां पर ओपिन कर लेता हूं अब आपको गूगल पर सिंपली टैप करना है गोविपू.com ठीक है एतना टैप करते ही आप इसे एंटर कर देंगे एंटर करने के अब गाइस हमें इसमें इसे दो एप्लिकेशन्स डाउनलोड करने है ठीक है गाइस दो एप्लिकेशन्स पहले तो आप फरस्ट पर ही देख लीजिए वैस्ट डिलीटेड फोटो रीकवरी एपी के डाउनलोड यह जो लिखा है हमें इस एप्लिकेशन को और गाइस जो सेक करते हुए नीचे जाना है नीचे जाना है और यहां पे जो रेड कलर का डाउनलोड बटन है आप सिंपल इस पे किलिक कर दीजिए आपको रीडारेक्ट होके कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा ठीक है तो आपको यह इंस्ट्रोल कर लेना है मैंने अल्लेडी कर रखा है तो यहां पर पे ओपीन के लिए सिंपली आ रहा है ठीके आप इसे ओपिन कर लिएजिए ओपिन करने के बाद कुछ सेटप होंगी ऑप इसे पर्मी संदी के अलाव कर दीजिएगा आप यहां पर आपको ध्यान से देखना है देख़ीं यहां पर लिखा है स्टार् गैस इस पर click करोगे तो आपके सारे जितने भी photos deleted हुए हैं आपके fonts जितने भी चाहए वो कितने भी old हों ठीके तो यहाँ पर सारे saw हो जाएंगे यह देखे मैंने जितने भी photos आज तक photos, videos सारा कुछ जितना भी delete गया था वो सारा कुछ यहां पे सो हो रहा है ठीक है तो एक तो ट्रिक यह होगी अब गैस मैं बात कर रहा था प्रो टिप्स की तो बो भी गैस देख लेते हैं scanning complete होगे जैसे scanning complete हो जाएगी तो आपको photo की जो three dot पे click करना है और वहां पे आपको करना है save this file locally या record this file save this file पर में click करना है जैसे आप यह click करोगे तो यह location मांगेगा इस फाइल को आपको कहां पर save करना है आप चाहे तो एक नया folder बना लेजिए recovery photos का वहां पे आप सारे photos जो है उसे recover कर सकते है ठीक है phone अगर hang हो रहा है slow हो रहा है इस एक वीडियो में मैं बहुत सारे topic cover करने की कोसिस करूंगा guys ठीक है जितने आप भी आपका phone hang हो रहा है slow होता है या जब भी यह hang slow इसलिए होता है जब भी आपको फोटो डिलीट करते है तो वह एक temporary file बनके हमारी device में अपनी storage बना लेता है ठीक है 296 Mbiped यह बढ़ता जाएगा जो यहां पर 2% आ रहा है यहां पर 100% होगा तो यहां पर बेट कीजिए और यहां पर पूरा इससे scan हो जाने दिए जैसे यह scan हो जाएगा तो सारी आपको temporary files दे देगा बहुत सारी temporary files आपके phone में होगी तो वह आप simply यहां से delete कर सकते है ठीक है यह हो गया अब guys pro tips में आपको देने वाला था वो कुछ यह है कि वहां से जो मैं आपको एक application बता रहा था तो simply आपको वही website open करना है second पर लिखाए guys ES file explorer pro आपको यह भी install कर लेना है ठीक है यह install इसके बहुत सारे benefits हैं guys आप चाहें तो यह articles read कर सकते हैं आप भी यहां से इसे download करके install कर लीजीगा मैंने already कर रखा है यह देखिए तो मैं simply इस पर tap करके open कर लेता हूँ अब guys मैं इसका use बता देता हूँ आपको देखिए पहले तो इसमें बहुत सारे customization है ठीक है बहुत सारे आप easily सब कुछ यहां से track कर सकते हैं यह देखिए यह पर recycle bin है ठीक है इसे आप हमेशा on करके रखें अब जब भी आप इस फाइल में से कोई भी data I mean कोई भी photos या videos delete करते हो तो simply वह आपके recycle bin में जाके save हो जाएगा for example मैं आपको एक कुछ folder delete करके दिखा दीता हूँ मैं आपको यह वाला delete करके दिखाता हूँ ठीक है यह मैंने simply ली okay कर दिया अब जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो यह देखिए इसमें वह recycle bin store हो गया ठीक है recycle bin में अब हम यहां से अगर delete करते हैं फिर यह कई नहीं जाएगा यहां से हम इसे restore भी कर सकते हैं तो guys मेरा कहने का मतलब यह है आप जो भी file delete करें वह यहां से करें विकोज य यह हमें save कर लेता है और बाद में अगर हमें जरूरत होती है तो बाद में हमें provide भी करा दिता है अब गैस एक और टिप लगा है for example आप फोटो एप लोग कोई यूज करते हो photos hide videos hide करने के लिए कोई upload यूज करते हो तो इस मैं आपको recommend करूंगा कि आप भूण ना करें because कभी कबर क्या होता है कि किसी by mistake हमारा जो data होता है मिन जो important photos picture होते है वो चले जाते है ठीक है for example आपका कोई important video या कोई picture है तो उसे आपको hide करना है तो आपको simply क्या करना है इसमें वो picture open कर लेना है और आपको उस पर tap करना है और यहाँ पे एक icon आएगा rename का आपको simply वो open क कर लेना अब यहाँ पे जो इसका file format है आप इसे जी की जगा एच कर दीजिए ठीक है यह देखिए जैसे मैं एच करूंगा यहाँ पे यह देखिए कुछ step का आ जाएगा इससे कोई open नहीं कर पाएगा ठीक है अब जैसे आपको यह खोलना है आपको देखना है तो simply आपको क्या करना है फिर से rename करके एच की जगे जी कर देना है ठीक है फर इक्जांपल आइमीन जे पी जी ओके तो simply आपको ओके पर प्रेस कर देना अब देखिए यह पैसा ही file format था वैसा ही फिर से आ गया ऐसा ही आपको वीडियो में करना है ठीक है तो दोस्तो आशा करतो यह ट्रिप्स मैं आपको हमेशा देता रहूंगा दोस्तो मिलते हैं आपको बहुत जल्दी next वीडियो में तब तक के लिए जाहिंदे